अभी हमने आपको लास्ट टू वीडियो में मैंने आपको लेसे नंबर 11 लाइव इंद डिजर्ट पढ़ाया था इसमें मैंने आपको वाट इज़र्ट टाइपस ऑफ क्लासिफिकेशन के टेकशन डिजर्ट सहारा डिजर्ट राइट नैच्चर वेजिटेशन उसकी लाइफ पीपल वाइट लाइफ यह सब कुछ बढ़ाया था नाव वी विल रिड़ अबाउट डाइप जैसा कि अपने सहारा डिजर्ट के बारे में उसका फीजिकल डिवीजन वगरा सब कुछ बढ़ा था उसी तरीके से अब हम लड़ाक के बारे में पढ़ेंगे नाव लड़ाक है इस बेसिकली नोन एज ताबितियन टर्म्स यानि की इतका मीनिंग जो होता है लैंड ओफ हाई पासेज लोकेशन जो इसकी लोकेशन है वो लोकेशन दे इस्टन पार्ट ऑफ द जमो इन काश्मीर इंडिया लड़ाक इस अ कोल मांटें रॉकी डिजर्ट लाइ तकी बेसे लोकेशन पाइब लोकेशन गश्मीर अ कॉर्बा रहा एंडिया न की जो इसकी अल्टिटीट जो है वो थी ताउजन से एफ ताउजन मिटरे चारा कॉर्म न रहा होती बाइब़ रहा मुटन तक इस्टन पार्ट रहा कॉर्ट यानि की जो इसकी आल्टिट्यो चांग लंग दा एक्सेट्रा यानि कि यह क्या है माउंटेंस पासे पोई एक्सेस तो लड़ाग सेवरेल माउंटेंस विच पासे फॉम द लड़ाग दरग माउंटेंस तैरियन हाद बिन दिस्केटिट बैद अपर कोस अफ़ रिवर इंदस और इट्स टुबेट्री टुबेट्री मैंने आपको बताया है कि जो रिवर्स के साथ बहाग आती है उनके साथ आती है छोटी-छोटी सी दा नुब्राग श्रॉक शुरू और जैंसकार इस आधा टुबेट्री जो इंद रिवर इंदस के साथ आती है इस रिवर्स हैव कट डीप वैली एंग गॉज़ेस एंड लेंड संग्री टू द अधर्वाइस ब्ली ड्राइलेंड्स के पांकोंग टास को इन हूज सॉल्ट वाटर लेकिन लदा यानि कि आप से पूछा जा सकते है कि वाट इस अहूज सॉल यह लेकिन लदाख आप देख सकते हैं यह पिचर एक इस चू है खार दूगला पंगोंग टास यान की जो फरस्ट वाली पिचर है वह खार दूगला की है और दूसरा अच्छी जो पिचर है वह हूज सॉल्ट लेक इन लदाख लेकिन लदाख लेक। नहीं होती है, the annual rainfall is as low as 10 cm, westerly disturbance as the bitter cold winds from Central Asia bring snowfall to the rain which feeds and glace in the mountains, देखिए, यहाँ पे कोई rainfall नहीं होता है, जो rainfall होता है, annually जो count होता है, वो 10 cm count होता है, और westerly disturbance यानि कि, यहाँ पे west side से, यानि कि, west की तरफ से, पश्यम की तरफ से, क्या होती है, bitter cold winds, यानि कि, बहुत थंडी हव आती है, Central Asia brings, और जो कि, वो snowfall brings करती है, snowfall लेकर आती है, to the reason which feeds a glacier in the mountains, the climate here is extreme with summer's temperatures varying between 30 degree celsius during the day and minus 3 degree celsius at night, देखिए, यहाँ पे जो temperature होता है, summer में, जो day time में होता हो 30 degree होता है, और जो night में जाते जाते हो, माइनस 3 degree तक हो जाता है, while winter temperature remains, blow freezing point during the day and may reach as low minus 35, देखिए, और जो winter में जो temperature होता है, वो like freezing point पो होता है, but last night में जाते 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 हो, बहुत जदा ठंड हो जाते हो, temperature minus 35 degree तक पहुंच जाता है, the winds entering through the passes brings heavy snowfall during the winters, और क्या करती है, जो वहाँ से जो हवाई चलती है, वो snowfall लेकर आती लदाख has a treeless windswept terrain where most mountain slopes are barren and the lower warmer slopes near the river valley, have a few, have a few willow, willow, cedar, elm, popular cypress, junipus, यहां की vegetation है, यहां पर क्या के vegetation found होती है, यहां पर इस टाइप के trees, यहां पर found होती है, during the summer season, trees such as apple, apricot, walnuts, blooms, blooms, यानि की blooms का मतलब खिल जाते है, a few alpine pastures with mosses and genetides are found at higher altitude, इस टाइप के जो trees हैं, वो higher altitude पे मिलते हैं, now thank you, thank you for all.